सास का पान बनारस वाला सास को था दिन भर बनारसी पान खाने का क्रेस और बहु को करना था हर काम बहुत तेज पान खाते हुए ठीक से बोल नहीं पाती थी सास और पान थूब भी नहीं सकती थी क्योंकि पान था बनारसी और बहु सुनती कुछ थी, करती कुछ थी ऐसे में सास को कभी आ जाता था गुसा, तो कभी हसी बहु, खौना बना दू क्या, गाना बना दू जी, अभी बना कर लाई खौना, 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 दूज सपाले कौन सा, धूम मचाले अड़ा, धूब धूब सपाले, धूब सपाले, धूब वही तो धूम मचाले, धूम मचाले, धूम अभी गाती हूं सासुमा धूम मचाले, धूम मचाले, धूम धूम सास परेशान होकर अपना सर पकड़ लेती है और बहु की हरकत देख कर वो बहु से कुछ नहीं कहती है एक दिन घर में आते हैं एक महमान सास उस वक्त भी चबा रही होती है अपना पाल और बताया कैसे है? क्या कह रही आप? अरे पूछ रही है पैसे है? अजर नहीं, कैसे है? पैसे है साथ अरे कैसे है आप बोल रही हूँ कैसे है आप कहा दीजिया अरे पैसे है साथ बोल रही हूँ पैसे है साथ दे दीजिये अरे पैसे क्यों मांग रही है? हमने कोई उदार लिया है कि आपसे? अरे नहीं जो वही तो बोल रही है वही तो आपने पैसे लिए ही होंगे उनसे अरे यार पान धूब बीजे ना फिर बोल लीजे ठोक दूब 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 बीजे ना फिर बोल लीजे अरे नस्त कर लो है क्या बोर रही है रास्ता पकर लो अगर सब बेज़त ये यार दोनों सास बू मिलकर दरा धमका रही है अरे रुको जही आशू करकर आई पार निकालूंगी रुको क्या क्या कहना चाहती हो अरे रुको भी आशू करकर आई पार निकालूंगी रुको बस इतना कहकर सास चली जाती है ठूकने पार लेकिन बहु से सास की बात का मतलब पूछ लेते हैं महमार अब ये क्या बोल कर गई है सुना नहीं पोल रही थी रुको अभी चाकुधार के लाई जान निकाल लूँगी रुको बस बहु की बात सुनके भाग जाते हैं गेस्ट और सास का पान थूकना भी चला जाता है वेश्ट अरे बहमार किदर गए हैं भाग गए आपने कहा था ना चाकुध जान निकालेंगी अरे बोला था आथू चाकु नहीं और पान निकालूंगी जान नहीं अरे तू मेरे घजलकारी मिक्स बनाएगी तो लोग कुछ का कुछ तो समझेंगे ही अरे क्यों बोलती है वीच में आपकी बात किसी कूश समझ में नहीं आती हिसलिए अरे तो पान रहता है न जबान पे अरे खाई के पान बनारस वाला लग जाता है आपकी जबान पर ताला मा जी हजार बार समझाया है पान खाते बड़ के चुप रहा करिये बात का बतंगर बन जाता है अरे पान पहले महमान बाद में अरे इतना रसीला पान कैसे ठोक दू वो भी महमान के लिए किसी दिन न ये पान के चकर में बड़ी मुसिबत में फश्या होगी आप लेकिन सास ने नहीं मानी बहु की बात और पकड़े रखा बना रसी पान का साथ घर में घटी रहती एक जैसी घटना सास बोलती दिल्ली पर बहु सुनती पटना एक बार महले में बन रही थी पक्की सडक जिसके उद्धाटन में आने वाले थी विधायक सास और बहु भी वहाँ पहुँची सोचा नजारा होगा देखने लायक भीड में सास थी सबसे बुजर्ग संचालक ने बुला लिया उसको स्टेज पर आशिरवाद के लिए और विधायक जी थे मुख्य अती थी तो उनका भाशन रखा बाद के लिए मा जी महले में सबसे बुजर्ग हैं आप स्टेज पर आईए और नई सड़क के निर्माण के लिए आशिरवाद रुपी दो शब्द कईए जबान पे रखे बना रह सी पान सास मंच के तरफ बढ़ गई और पान खाती सास के बाद को कोई नहीं समझेगा ये सोच के बहु भी मंच पर चड़ गई नमस्कार महले वालो नमस्कार खोहले वालो महले महले वालो महले वालो आँ ठीके ठीके समझी मैं बहुत किसे हूँ के जो रोड बन रही है मैं बेवकुफ हूँ जो रोड बन रही है बेवकुफ हूँ नहीं बहुत कुश बहुत कुश ओ, बेवकुफ नहीं, बहुत बेवकुफ आम आद्मे का विकास होगा आम आद्मे का विनाश होगा विनाश नहीं विकास, विकास विनाश नहीं, विकास होगा अ-अ, सारी सासु मा विधायक जी, बहुत जी, बहुत जी, बढ़िया आद्मिया विधायक जी नौटी नौटी बढ़िया आत्मी है अरे सासमा ये क्या बोल रही हो पहले तो सास बहु की बात सबको हसाती है पर बात तब बिगरती है जब विधायक जी पर आती है ये क्या बोल रही है दोनों मेरे बारे में विदायक जी कभी महले की संदर कांड करवाते हैं विदायक जी कभी महले के अंदर कांड करवाते हैं नहीं बहू ठीक से सुन सौरी माजी विदायक जी बहुत लिकास कटना है विदायक जी बहुत बख्वास करते हैं अर यार बहू, नेरा मट्रव विदायक जी सबके कच्छे के बारे में विदायक जी सबके कच्छे के बारे में सूच्ते है, मा जी, ये क्या बोल रही है आप? अरे ये क्या घंगोर बेज़ती है मेरी, कोई रोको इंको? नेता जी का गुस्टा देखकर सास हो जाती है परिशान पहु को डाटने के लिए स्टेज पर ही ठोक देती है पान पान के पिशकारी की धार में होता है उच्छाल सामने बैठे नेता का कुर्ता हो जाता है छीटो से लाल बिदाएक जी मुझे बाफ करो अब मैं पान नहीं खाऊंगी सासुमा मुझे भी बाफ करो अब मैं आपकी बात में टांग नहीं अडाऊंगी अरे आप दोनों मुझे माफ करो आपका महला मुझे माफ करे भगवान मुझे माफ करे जो मुझे यहां आने का पाप हुआ भीर जोर जोर से चाहा के मारती है सास अपनी बहुपे गुसा उतारती है नेता जी हो जाते हैं उड़न्चू मा जी हमेशा के लिए कर देती है पान को अठ्थू